नमस्कार, मैं याचना जायसवाल, आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की झारखंड की तमाम बड़ी खबरों को। हजारीबाग में प्रकट हुए भोलेनाथ, श्रद्धालुओं का लगा तांता। हजारीबाग जिले के चौपारण मानगढ़ गांव में मंगलवार को तिरपन साल पुराने मंदिर का जीर्णोद्धार के दौरान शिवलिंग मिला है। शिवलिंग प्रकट होने की खबर क्षेत्र में आग की तरह फैल गई है। देखते ही देखते बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं की भीड़ जुट गई। पूजा अर्चना शुरू हो गया। सावन माह में शिवलिंग का प्रकट होना लोग शुभ मान रहे हैं। शिवलिंग पर श्रद्धालुओं द्वारा जलाभिषेक कर पूजा पाठ प्रारंभ किया जा रहा है। जिस मंदिर के नीचे शिवलिंग प्रकट हुआ उसका निर्माण 1970 ग्रामीणों के सहयोग से हुआ है। मंदिर में कुछ दिनों से जीर्णोद्धार का कार्य किया जा रहा है। इसी जारी कार्य के दौरान तीन फीट का शिवलिंग लोगों को दिखाई दिया। शिवलिंग को देखने के लिए आसपास के गांव के लोग भी जुट रहे हैं। पतरातू गोलीबारी वाली जगह पहुंची एटीएस और सीआईडी की टीम। घटनास्थल को घेरे में लेकर जांच कर रही है टीम। लोगों के प्रवेश पर रोक। जेल में बंद गैंगस्टर अमन साहू गैंग के अपराधियों ने सोमवार की रात 9 बजे एंटी टेररिस्ट स्क्वाड और रामगढ़ पुलिस टीम पर ताबड़तोड़ फायरिंग की है। इस वारदात में एटीएस के डीएसपी नीरज कुमार को पेट में और रजरप्पा थाना के दरोगा सोनू कुमार साहू को दाहिनी जांघ में गोली लगी है। दोनों का इलाज रांची के मेडिका अस्पताल में चल रहा है। यह घटना पतरातू थाना क्षेत्र के खैरा मांझी द्वार से होकर खेला जाने वाले रास्ते में डाड़ी ही सरना उच्च विद्यालय के समीप हुई है। इस कांड की जांच शुरू हो गई है। वहीं मेडिका अस्पताल में इलाज के बाद घायल अधिकारियों की स्थिति स्थिर है। एनडीए की बैठक में शामिल होने के लिए रवाना हुए आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो। एनडीए की बैठक में शामिल होने के लिए आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो रांची एयरपोर्ट से दिल्ली के लिए रवाना हो गए हैं। उन्होंने कहा कि बैठक में पार्टी का पक्ष रखेंगे और कई मुद्दों पर चर्चा की जाएगी। झारखंड में अभी और होगी बारिश, मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट। राज्य के इन हिस्सों में अभी और होगी बरसात। झारखंड के कई हिस्सों में अच्छी बारिश हुई है। राज्य में अभी इसी तरह मौसम रहेगा। कई हिस्सों में बारिश होगी। बंगाल की खाड़ी में बने लो प्रेशर का असर धनबाद में नजर आ रहा है। अगले दो तीन दिनों तक अच्छी बारिश की संभावना है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार बंगाल की खाड़ी में बन रहे लो प्रेशर का मुख्य केंद्र उड़ीसा है। बंगाल से सटे धनबाद सहित झारखंड के कुछ हिस्सों में अच्छी बारिश की संभावना जाहिर की गई है। राज्य के अलग अलग सभी इलाकों में मानसून सक्रिय है। करीब करीब पूरे राज्य में बारिश हो रही है। 18 जुलाई यानी आज बंगाल की खाड़ी में एक निम्न दबाव का क्षेत्र बन रहा है। इसका असर आगे एक दो दिनों में रहेगा। झारखंड में 18 जून को संताल परगना के रास्ते मानसून ने दस्तक दी थी। आज एक महीना पूरा हो गया है। एक महीने के दौरान राज्य में सामान्य से करीब 41 प्रतिशत कम बारिश हुई है। हालांकि इस महीने मौसम ने अपना मिजाज बदला है और राज्य के कई हिस्सों में अच्छी बारिश देखी गई है।
बेंगलुरु में हो रही देश भर के विपक्षी दलों की बैठक। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी बोले, परिवार बचाओ मोर्चा की अहम बैठक। पटना के बाद बेंगलुरु हो रही विपक्षी दलों की बैठक को लेकर भाजपा देश भर में हमलावर है। झारखंड भाजपा भी तंज कर रही है। विपक्षी दलों की इस बैठक को झारखंड भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष ने परिवार बचाओ मोर्चा की अहम बैठक कहा है। उन्होंने लिखा कि बेंगलुरु की बैठक में अपने अपने परिवार की सल्तनत बचाने के लिए बड़े घरानों के बेटे बेटियां शिरकत कर रहे हैं। तंज कसते हुए बाबूलाल ने लिखा, ये सारे के सारे खानदानी जनता द्वारा नकार दिए गए हैं। राजनीति में दो निगेटिव मिलकर कभी पॉजिटिव नहीं बन सकते हैं। अपने फेसबुक पर उन्होंने कई राजनीति परिवार का उदाहरण देते हुए कहा कि ये सभी अपनी जमीन तलाश रहे हैं। उन्होंने परिवारवाद वाली पार्टियों की पूरी लिस्ट दी है। साथ ही कहा कि विपक्षी दलों के बीच ही आपसी संघर्ष है, आपसी सिरफुटवौला है। इसके बाद भी सब जहर का घूंट पीकर अपने अस्तित्व को बचाने को गोलबंद होने का प्रयास कर रहे हैं। खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर के अपडेट मिलते रहें। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। धोनी के घर बत्ती गुल, फॉल्ट ढूंढने में जुटा बिजली विभाग, तीन घंटे तक अंधेरे में डूबा रहा थाला का कैलाशपति। राजधानी में बिजली कट की समस्या से आम के साथ साथ खास लोग भी परेशान हैं। सोमवार को भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी के घर की लाइट लगभग तीन घंटे तक कटी रही। शाम के लगभग छह से नौ बजे तक आपूर्ति बाधित रही। बिजली कट होने की शिकायत धोनी के घर से बिजली विभाग से की गई थी। शिकायत मिलने के बाद रातू फीडर की पूरी टीम फॉल्ट ढूंढने में जुट गई। तीन घंटे बाद दलादली चौक के पास इंसुलेटर पंक्चर होने के बारे में पता चला। पता चलते ही आनन फानन इंसुलेटर बदला गया। उसके बाद बिजली की आपूर्ति सामान्य हुई। रातू सब स्टेशन के जेई रंजीत कुमार ने बताया कि इंसुलेटर पंक्चर होने के कारण शाम के समय पूरे क्षेत्र में रातू सब स्टेशन से बिजली आपूर्ति बाधित रही थी। फॉल्ट पता चलने के बाद आपूर्ति सामान्य हुई है। टेट पास अभ्यर्थियों पर छह हफ्ते में निर्णय ले झारखंड सरकार। झारखंड हाईकोर्ट में सोमवार को justice doctor S N Pathak की अदालत में वर्ष 2016 में हुई शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी टेट में सफल अभ्यर्थियों के नियुक्ति को लेकर दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई है। सुनवाई के बाद अदालत ने छह सप्ताह में सरकार को अभ्यर्थियों की नियुक्ति के संबंध में निर्णय लेने का निर्देश दिया है। इस संबंध में परिमल कुमार सहित अन्य की ओर से हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की गई थी। सुनवाई के दौरान प्रार्थियों की ओर से अधिवक्ता अमृतांश वत्स ने अदालत को बताया कि संविधान में छियासीवां संशोधन अनुच्छेद 21 ए को समाहित किया गया। इसके तहत पूरे देश में मुफ्त शिक्षा अनिवार्य की गई। इसके तहत 6 से 14 वर्ष के बच्चों को मुफ्त में शिक्षा देने के लिए आरटीई लाया गया था।
सड़क के किनारे मिला युवती का शव, पास में पड़े थे कपड़े, दुष्कर्म के बाद हत्या की आशंका। पश्चिमी सिंहभूम के मनोहरपुर प्रखंड के चिड़िया ओपी में एक युवती का शव बरामद हुआ है। जानकारी के मुताबिक युवती एनजीओ में काम करती थी। मुख्य सड़क युवती का शव नग्न अवस्था में बरामद होने से सनसनी फैल गई है। शव के पास ही उसके कपड़े पास ही पड़े थे। मंगलवार की सुबह शव को ग्रामीणों ने देखा, इसके बाद पुलिस को इसकी सूचना दी। युवती की पहचान कर ली गई है। परिजनों ने दुष्कर्म के बाद हत्या की आशंका जताई है। जमशेदपुर के जवाहर नवोदय विद्यालय में एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया शुरू, जानें कब तक कर सकेंगे आवेदन। जवाहर नवोदय विद्यालय में शैक्षणिक वर्ष 2024-25 के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। रजिस्ट्रेशन निःशुल्क हो रहा है। इसकी अंतिम तिथि 10 अगस्त तय की गई है। जवाहर नवोदय विद्यालय में छठी क्लास में एडमिशन के लिए प्रवेश परीक्षा 4 नवंबर 2023 व 20 जनवरी 2024 की होगी। जिले के छात्र छात्राएं www.navodaya.gov.in पर रजिस्ट्रेशन करने के बाद प्रवेश परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। चयनित होने के बाद छात्र व छात्राओं को अलग अलग आवासीय सुविधा के साथ निःशुल्क पढ़ाई की जाएगी। इसमें आवेदन के लिए शर्त है कि उम्मीदवार जिस जिले के नवोदय विद्यालय में एडमिशन लेना चाहते हैं, उन्हें उसी जिले के किसी मान्यता प्राप्त सरकारी स्कूल या सरकार से मान्यता प्राप्त स्कूल में पांचवीं क्लास अध्ययनरत होना चाहिए। झारखंड के जेलों में क्षमता से अधिक कैदी हैं बंद, सुपरिटेंडेंट सहित इक्यासी प्रतिशत पद अब भी हैं खाली। झारखंड के जेलों में अधीक्षक से लेकर निचले स्तर तक कर्मचारियों के इक्यासी फीसदी पद रिक्त हैं, जबकि जेलों में क्षमता से अधिक कैदी बंद किए गए हैं। वहीं विजिटर जेल में कैदी से मिलने आने वाले लोगों का दबाव भी है। ऐसे में जाहिर है कि जेल में मैन पावर की कमी का असर यहां की अंदरूनी व्यवस्था पर पड़ रहा है। झारखंड में कुल इकतीस जेल हैं। इनमें सात केंद्रीय कारा, सात जिला जेल, छह सब जेल और एक ओपन जेल हजारीबाग में शामिल है। इन जेलों के लिए अधीक्षक कारापाल, सहायक कारापाल, लिपिक, मुख्य उच्च कक्षपाल, उच्च कक्षपाल, कक्षपाल पुरुष व कक्षपाल महिला के कुल 2180 पद स्वीकृत हैं, लेकिन इनमें से एक हज़ार सात सौ उनहत्तर पद खाली हैं। मैनपावर की कमी की बानगी यह है कि राज्य के 31 में से 28 जेलों में अधीक्षक का पद स्वीकृत है, लेकिन 20 जेलों में यह पद अभी भी खाली है। तीन महीने से बंद है पतरातू डैम के नावघाट जाने का रास्ता, नाविक परेशान, हक के लिए लगा रहे गुहार। किसी भी क्षेत्र के विकास की परिभाषा वहां के आर्थिक सामाजिक स्तर से मापी जाती है। पतरातू डैम में पर्यटन विकास को लेकर सरकार द्वारा करोड़ों रुपए खर्च कर पतरातू लेक रिजॉर्ट का निर्माण कराया गया है। इसके माध्यम से क्षेत्र के लोगों की आर्थिक उन्नति का मार्ग प्रशस्त हुआ। वहीं पतरातू लेक रिजॉर्ट के संचालन की जिम्मेदारी झारखंड पर्यटन विभाग द्वारा झारखंड टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन को दी गई है। इसके तहत दो होटल व रेस्टोरेंट का संचालन, पार्किंग एरिया का संचालन, चिल्ड्रन पार्क एवं बोट क्लब के संचालन की जिम्मेदारी जेटीडीसी को दी गई है। तीन महीने से पतरातू डैम नावघाट जाने का रास्ता बंद है। इससे नाविकों के समक्ष बेरोजगारी की स्थिति आ गई है। पंचायत सचिवों को मिलेंगे दो और अवसर। झारखंड में पंचायत सचिव पद पर अनुशंसित अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्र जांच में छूटे हुए अभ्यर्थियों को दो और अवसर मिलेंगे। अभ्यर्थी द्वारा दिए गए स्थायी व पत्राचार पता पर प्रमाण पत्र जांच की तिथि से एक महीने पूर्व डाक से सूचना भेजी जाएगी। वहीं इसमें भी नहीं आते हैं तो समाचार पत्र में विज्ञापन के माध्यम से प्रमाण पत्र जांच में आने की सूचना दी जाएगी। इसके बाद भी वे नहीं आते हैं तो अभ्यर्थियों की उम्मीदवारी समाप्त करने के लिए विभाग को अनुशंसा की जाएगी। इसके निर्देश पंचायती राज निर्देशक निशा उरांव ने सभी उपायुक्तों को दिया है। जिलों से मांगे गए मार्गदर्शन में पंचायती राज विभाग ने मार्गदर्शिका जारी की है। लातेहार में डायन बिसाही के आरोप में वृद्ध दंपति और सिमडेगा में दो भाइयों की हत्या। डायना बिसाही में जुड़े अलग अलग मामले में कुल चार लोगों की हत्या कर दी गई है। लातेहार जिले के बरवाडीह थाना क्षेत्र की मंगरा पंचायत के अमडीहा गांव में डायन बिसाही के आरोप में कुछ ग्रामीणों ने वृद्ध दंपति कृत सिंह सत्तर वर्ष और उनकी पत्नी तुलसमनिया देवी को पैंसठ वर्षीय गला रेत कर हत्या कर दी। मृतक के पुत्र नगीना सिंह ने पुलिस को घटना की सूचना दी। यह घटना रविवार देर रात की है। वहीं सिमडेगा जिले के जलडेगा प्रखंड के मामा भगीना मुंझुटोली गांव में सोमवार को दो सगे भाइयों की हत्या कर दी गई है। मृतकों में सबन जोजो के बेटे पीटर जोजो 45 वर्ष और आशिफ जोजो सैंतालीस वर्षीय शामिल है। पाँच दिन पहले ही इनकी बूढ़ी मां को डायन बताकर मारपीट की गई थी, जो अब भी रिम्स में भर्ती हैं। आरोपी नवीन भेंगरा भी इसी गांव का रहने वाला है। घटना दोपहर एक से दो बजे के बीच की है। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। साथ ही जलावन की लकड़ी भी बरामद कर ली है, जिससे दोनों भाइयों की हत्या की गई थी। गुमला में सकेया डैम से मत्स्य पालन समिति के अध्यक्ष का मिला शव। गुमला बसिया थाना की पुलिस ने बसिया ब्लॉक के सकेया डैम से मत्स्य पालन समिति के अध्यक्ष सुगट बारला उम्र सैंतालीस वर्ष का शव बरामद किया है। मंगलवार दिन के 11 बजे कुछ लोगों ने शव देखा। इसके बाद पुलिस ने शव को डैम से निकाला। सुगट की हत्या हुई है या फिर डैम में डूबने से मौत हुई है, पुलिस शव बरामद कर जांच शुरू कर दी है। पलामू पुलिस ने किया खुलासा, हाईवा चुराकर इंजन व चेसिस नंबर टेम्पर करने वाला गिरोह धनबाद में सक्रिय।
हाईवा एक जगह से चुराया और फिर उसे इंजन व चेचिस नंबर को घिसकर वहां किसी दूसरे जिले में रजिस्टर्ड वाहन का नंबर पंच कर दिया, नंबर प्लेट भी बदल दिया, फिर उस वाहन को उस जिले में बेच दिया जहां का नंबर पंच किया है। इस गोरख धंधे का खुलासा पलामू के पिपरा और धनबाद के लोयाबाद थाने की पुलिस ने मिलकर किया है। गिरोह में शामिल अपराधी 10 से अधिक हाईवा चुरा चुके हैं और इंजन व चेचिस नंबर टेम्पर कर बेच चुके हैं, जिनमें से दो की बरामदगी हो चुकी है। पलामू की पिपरा पुलिस सोमवार को झरिया से एक हाईवा जब्त कर अपने साथ ले गई। उसमें पलामू से चोरी हुई हाईवा का एक टायर लगा हुआ था। सप्ताह भर में अपराधियों की गिरफ्तारी नहीं तो आंदोलन। रातू थाना क्षेत्र के हाजी चौक स्थित मुख्तार होटल में अंधाधुंध हुई फायरिंग की घटना को लेकर स्थानीय ग्रामीण सोमवार को सड़क पर उतर आए। सिमलिया हाजी चौक मैदान में प्रतिरोध सभा का आयोजन किया गया। लोगों ने पुलिस प्रशासन को चेतावनी दी कि एक सप्ताह के भीतर अपराधियों की गिरफ्तारी नहीं हुई तो लोकतांत्रिक आंदोलन किया जाएगा। साथ ही घायलों को मुफ्त इलाज और मुआवजा देने की मांग की गई। प्रतिरोध सभा में शामिल लोगों ने उच्च स्तरीय जांच एवं दोषियों पर कार्रवाई की मांग करते हुए राज्यपाल, मुख्यमंत्री, डीजीपी को ज्ञापन देने की बात कही है। बता दें कि रविवार की शाम सात बजकर पच्चीस मिनट पर हाजी चौक रिंग रोड स्थित होटल मुख्तार में दो नकाबपोश अपराधियों ने बाइक से ही अंधाधुंध गोली चलाई, जिससे होटल संचालक मोहम्मद इलियास व एक स्टाफ जब्बार के पैरों में गोली लगी। सभा में ग्रामीण अंजुमन कमेटी के सदर मुस्तफ़ा अंसारी, आमिया के एस अली, एनुअल हक, इम्तियाज वहदार, जाकिर अंसारी, असलम अंसारी, हैदर अंसारी, शमीम बड़ेहार समेत काफ़ी संख्या में लोग मौजूद थे। झारखंड के इंजीनियरिंग कॉलेजों में बढ़ाई गई सीटें, नए कोर्स भी जुड़े, इस ब्रांच की डिमांड है सबसे अधिक। जेसीईसीबी ने राज्य के 16 इंजीनियरिंग कॉलेजों का सीट मैट्रिक्स जारी किया है। इस वर्ष पिछले वर्ष की तुलना में पाँच सीटें बढ़ाई गई हैं और इनको ए आई सी टी ई से मान्यता भी मिल गई है। जेईई मेन के रिजल्ट पर राज्य के विभिन्न इंजीनियरिंग कॉलेजों में काउंसलिंग प्रक्रिया से कुल पाँच हज़ार चार सौ छियानवे सीटों पर विद्यार्थियों का नामांकन होगा। वहीं बीते वर्ष चार हज़ार आठ सौ अंठानवे सीट पर नामांकन हुआ था। सत्र 2023-24 में राज्य के कई इंजीनियरिंग कॉलेजों में न्यू एज इंजीनियरिंग कोर्स को जोड़ा गया है। इनमें computer science and engineering, data science, cyber security और फैशन टेक्नोलॉजी जैसे कोर्स शामिल किए गए हैं। वहीं राज्य के ज़्यादातर कॉलेजों ने कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग की मांग को देखते हुए सीटें बढ़ाई गई हैं। इससे सीएस इंजीनियरिंग में एक सीटें बढ़ गई हैं। इससे अब राज्य भर के विभिन्न इंजीनियरिंग कॉलेजों में सीएस की कुल 1340 सीटें हो गई हैं।
पूर्वी सिंहभूम में अध्यक्ष प्रमोद गोप की सड़क दुर्घटना में मौत। पूर्वी सिंहभूम जिले के चाकुलिया माटिहाना सड़क पर चौठिया के समीप मंगलवार की सुबह सड़क दुर्घटना हो गई, जिसमें पूर्व भाजपा मंडल अध्यक्ष प्रमोद गोप 55 वर्षीय की मौत हो गई है। घटना के बारे में जानकारी मिली कि ट्रक बांस लाद कर चाकुलिया से मटिहाना की ओर जा रही थी। विपरीत दिशा से प्रमोद गोप अपने आवास पांच माइल से बाइक पर सवार होकर चाकुलिया आ रहे थे। दीघी चौक को पार करते ही नहर पर बनी पुलिया के समीप ट्रक से बाइक टकरा गई। ट्रक की गति इतनी तेज थी कि धक्के से बाइक सवार दुर्घटनाग्रस्त होकर घायल हो गया और बाइक ट्रक में फंसी रह गई। इसी अवस्था में ट्रक चालक बाइक को लगभग आधे किलोमीटर तक घसीटता रहा। इस घटना में बाइक पर सवार प्रमोद गोप बुरी तरह से घायल हो गए। उन्हें स्थानीय लोगों के सहायता से 108 एम्बुलेंस पर लादकर चाकुलिया सीएचसी लाया गया, जहां डॉक्टर संपा मन्ना घोष ने प्राथमिक इलाज कर बेहतर इलाज के लिए झाड़ग्राम रेफर कर दिया था। डोरंडा में शराब पिला एक नाबालिग से गैंगरेप, दूसरे से किया प्रयास। राजधानी रांची में चार दिन के भीतर तीन नाबालिग लड़कियों के साथ गैंगरेप की घटना हो गई। इस बार डोरंडा थाना क्षेत्र के डिबडीह में अपराधियों ने एक नाबालिग लड़की को जबरन शराब पिलाकर उसके साथ सामूहिक दुष्कर्म किया, जबकि दूसरे के साथ दुष्कर्म का प्रयास किया गया। इस घटना को अपराधियों ने रविवार की रात अंजाम दिया है। इस मामले में नाबालिग पीड़िता के बयान पर डोरंडा थाने में नामजद प्राथमिकी दर्ज की गई है। दर्ज प्राथमिकी के आधार पर पुलिस ने सामूहिक दुष्कर्म के तीनों आरोपियों को दबोच लिया है। गिरफ्तार अपराधियों में मनीष तिग्गा, अशोक उरांव और अभिषेक केरकेट्टा शामिल है। पुलिस तीनों आरोपियों के लगातार पूछताछ कर रही है। पुलिस ने दोनों नाबालिग लड़कियों का सदर अस्पताल में मेडिकल कराया है। झारखंड के और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ हमारे चैनल news jharkhand पर। चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन को प्रेस करें।